बुल्लाई हमें सर्टों के साफ इतने सुकते साथ में अच्छी रवेजिटेबल कि साथ , आज मैं इस Daso क करने वाले हूं आज मैं अपने पिछली विडियो में eager वाली या निया कि सर्टों की हार्वेस्ट्टं। की थी तो इस बार फ्रेंड्स मैं अपनी मेथी की हार्वेस्टिंग करूंगी तो आप देख सकते हैं मेरी मेथी कितनी बड़ी-बड़ी हो गई है और इसी को हार्वेस्ट करके बताऊंगी पर पहले आप देख लेजिए मेरे सरसों के साग और पालक के कितनी अच्छी अब देख सकते हैं यहां से काट कर फिर से इसको अच्छी तरह बांदोंगी वैसे मैंने इसे ग्रेल पर ही चड़ा दिया है लेकिन फिर भी आप देखिए कि इसमें कितने अच्छी वेजिटे बुला रहे हैं मैं जूम करके आपको बताती हूं कब देख सकते हैं फ्रेंड तो यह जैसे यह टिन डोड़ी की वेजिटेबला फ्रेंड यह भी मैंने कटिंग से ग्रो की थी किसी की घर से मैं कटिंग ले आई थी तो देखिए मैंने यहां पे भी ग्रो की हुई है तो इसमें भी लिवस आने लग गए है और देखी फ्रेंड्स यहां पे भी कितनी अच्छी पालक हो रही है कितनी अच्छी ग्रोध में है यह पालक आप देख सकते हैं मैंने दस दिन पहले भी एक वीडियो डाला था पालक की प्रूनिंग पे तो तब इतनी अच्छी ग्रोध में थी सेकिन आप देख सकते हैं उ इसके बाद इसकी काफी अच्छी क्रोध हो गई इस पालक की वी ए टो फ्रेंड्स आज हम करेंगे सर सो की साग डिन थ exist तो चलिए मैं आपको अर्वेश्ट करके बताती हूं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने मेथी काट लई है मेथी काटकर अब मैंने पालक भी काट लई है अब बारी आई है सरसों की तो अब मैं सरसों की हार्वेस्टिंग करूंगी आप देख सकते हैं मैंने मेथी और पालक काटकर यहां रख लिए हैं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने अपने सरसों की भी हार्वेस्टिंग कर ली है चलिए आपको एक चीज और बताती हूं मैं कि यह फ्रेंड्स मेरी लोकी की बेल है तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छे अच्छी लोकी आ रही है और चलो एक बहुत बड़ी लोकी मैं आपको बताती हूं तो फ्रेंड्स अब मैं आपको ले आई हूँ मेरी छत पर और मेरी छत पर मैंने मेरी लोकी की बेल को फैलाया हुआ है और मैंने इसकी भी वीडियो डाल रखी है आप देख सकते हैं मेरी पिछली वीडियो में जाके कि देखिए ये लोकीयां कितनी अच्छी कॉंटेटी में आती है मेरी लोकी की बिल पर और इस तरह से जगा जगा फ्रेंड्स लोकीयां लगी हुई है और आप देख सकते कितनी बड़ी लोकी है एक ये रही फ्रेंड्स एक ये रही एक ये रही फ्रेंड्स और चलिए मैं आपको वह लोकी बताती हूं जो लोकी मैंने बीच के कि ये रखिया है ताकि इसके बीज सूक जाएंगे लौकी सूक जाएंगे और उसके बीज बन जाएंगे तो मुझे फिर से काम आएंगे ग्रो करने में और किसी को देने में भी तो देखी friends ये वाली locky है ये आप gas किजीगा किये कितने kilo कि locky तो की locky हो गए होगी मेरे ख्याल से ये 26 kilo कि तो हो गए होगी friends क्यूंकि मेरे से तो उठाया उठाई 받고 पाती मैं ऐसे और यह मैंने बीज के लिए रख दिये इस लॉकी को ठीक है फ्रेंट्स अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा शेर भी कर दीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू फ्रेंट्स बाइ